हेलो एवरीवन, तो दोस्तों RO ARO का जो एग्ज़ाम पैटर्न है उसमें एक बड़ा बदलाव किया गया है। और देखो अभी तक RO ARO की जो परीक्षा होती थी इसमें क्या होता था, दो पेपर होते थे, पहला पेपर जीएस का और दूसरा पेपर हिंदी का। जीएस में कुल मिला के 140 प्रश्न और हिंदी में कुल मिला के 60 प्रश्न, यानी कि कुल मिला के 200 प्रश्न आपसे पूछे जाते थे। तो जीएस का पेपर सुबह साढ़े नौ बजे स्टार्ट होता था, साढ़े ग्यारह बजे तक चलता था। इसके बाद जो आपका पेपर होता था हिंदी वाला, सेकंड शिफ्ट में एक घंटे में पूरा करवाया जाता था। लेकिन अब जो एग्ज़ाम पैटर्न आपका होगा उसमें सामान्य ज्ञान या सामान्य अध्ययन और हिंदी का पेपर दोनों को एक में ही करवाया जाएगा। यानी कि RO ARO प्रारंभिक परीक्षा में पहले दो पेपर होते थे, अब केवल एक पेपर होगा। यहाँ पर सिलेबस में कोई बदलाव नहीं है, ना तो जीएस के सिलेबस में ना तो हिंदी के सिलेबस में, बस एग्ज़ाम पैटर्न में बदलाव कर दिया गया है। और अब जीएस और हिंदी का मिलाकर सिर्फ एक पेपर आपको मिलेगा। ड्यूरेशन इसका बढ़ा दिया गया है, जीएस का दो घंटे, हिंदी का एक घंटे, यानी कि कुल मिला के अब ये जो परीक्षा होगी ये तीन घंटे की होगी। तो तीन घंटे की परीक्षा होगी, एक ही शिफ्ट में करवाई जाएगी और इसमें सामान्य अध्ययन और हिंदी दोनों ही जो प्रश्न पत्र हैं वो मर्ज कर दिए गए हैं, यानी कि एक ही पेपर में आपका जीएस और हिंदी दोनों मिलेगा आपको। तो कुल मिला के प्रश्नों की संख्या भी 140 जीएस के प्रश्न और 60 प्रश्न जो हिंदी के होते थे इनको एक में ही कर दिया गया है, यानी कि जो पेपर होगा उसमें कुल मिला के 200 प्रश्न होंगे, तीन घंटे का समय होगा और इस प्रकार से दोनों पेपर अब एक कर दिया गया है। तो इसके बारे में नोटिफिकेशन भी वेबसाइट पर जारी कर दिया गया है, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। मुख्य परीक्षा की जो योजना है उसमें कोई भी बदलाव नहीं किया गया है, मुख्य परीक्षा जैसे होती थी बिल्कुल उसी प्रकार से होगी। तो ध्यान दीजिएगा कि जो आपका प्री है जो कि 22 दिसंबर को होना है, तो प्री की परीक्षा में एक बड़ा बदलाव ये है कि अब ये जो परीक्षा है उसमें केवल एक पेपर होगा और इसी एक ही पेपर में आपके सामान्य ज्ञान के कुल 140 और सामान्य हिंदी के कुल 60 प्रश्न समाहित रहेंगे। तो लगे रहिए और ये परीक्षा 22 दिसंबर को प्रस्तावित है, तो उम्मीद है कि 22 दिसंबर को ही करवाई जाएगी। बाकी जो भी अपडेट रहेगी आपको टाइम टू टाइम इस चैनल पर मिलती रहेगी, तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thank you.